Hello and welcome to light of law. मेरे बिहार BPSC TRE 3 के सारे अभ्यर्थी, आप लोग के कल से ही एकदम बड़ी संख्या में सवाल आ रहे थे क्योंकि ऑनरेबल Supreme Court ने जो है बीपीएससी TRE 3 के रिजल्ट पर रोक लगा दी है। क्या ये सिर्फ इतनी सी ही बात है और रिजल्ट अब बीपीएससी TRE का फंस गया है, तो क्या अब ये अभी आएगा जैसा कि अगस्त में कहा जाता है या नहीं? क्योंकि Supreme Court ने डायरेक्ट मना कर दिया है किसी भी तरीके का रिलीफ देने से। ये पूरे मामले पे आप लोगों के लगातार कमेंट तो आ रहे थे साथियों, लेकिन चूंकि आप समझ सकते हैं कि हमारी भी थोड़ी सी, वैसे भी हमारा तो वैसे भी बैंड बजा हुआ है साथियों, खुल के बता रहे हैं, आप लोग से क्या झूठ बोल रहे हैं। अभी देखिए आईपीसी सीआरपीसी एविडेंस एक्ट पुराने वाला चल रहा था, अभी सरकार ने उसको खत्म कर दिया, केंद्र सरकार ने। अब भारतीय न्याय संहिता एक नया लगा कर दिया है। अब उसकी इतनी मोटी किताब है जो हम आपको दिखा रहे हैं, बता रहे हैं कि इतनी मोटी किताब है और ये बिल्कुल फ्रेश है। अब हमको भी इसकी तैयारी करनी है क्योंकि नए केसेस के लिए अब ये जरूरी है, क्योंकि पुराना वाला नियम अब चलेगा नहीं, तो हम भी इसमें व्यस्त थे। फाइनली आज हम आप लोगों के बीच में आ गए हैं और ये पूरा मामला जो है BPSC TRE 3 के रिजल्ट को क्यों रोका गया है और अब ये कब तक आने की संभावना है, इसको लेकर के बात करेंगे। और साथ ही इसके साथ अन्य भी हेडमास्टर की आपकी भर्ती रुक गई है, आपके बिहार में प्रचलित तमाम भर्तियों के रिजल्ट रुक गए हैं इस फैसले की वजह से जो कि Supreme Court से है। और ये कहीं ना कहीं सरकार ने एक सेल्फ गोल किया है इस मामले में, ये आप समझ लीजिए, इसकी वजह से भी आपको डिले हो गया। टीआरई 4 तो अब वैसे ही डिले हो जाएगा, वो पहले से भी डिले लग ही रहा था। तो ये तमाम पहलुओं पर चलिए आपसे बात करते हैं, मामला क्या है। हाँ, चैनल पे नए या पुराने साथी है, मर्जी आपकी, सब्सक्राइब करके जुड़ सकते हैं। आपको हमेशा सही सटीक जानकारी भी मिलेगी और आपका ज्ञानवर्धन भी होगा, जिससे कि आगे चल के शिक्षक बनने के बाद भी आपको इन नियम का नियम कानूनों की जानकारी होनी चाहिए। देखिए मामला यह है कि 65% जो आरक्षण बिहार सरकार ने लागू किया था वो जो है टीआरई 1 और 2 में तो लागू नहीं था। टीआरई 3 में चूंकि नवंबर में गजट आया था तो नवंबर से ये 65% आरक्षण जो है बिहार सरकार ने लागू कर दिया था और इसकी वजह से जो है अब 65% आरक्षण के नियम के तहत आपका जो है बिहार में BPSC TRE 3 का एग्जाम हुआ है और उसमें आरक्षण की सुविधा उसी तरीके से है 65% पे। हालांकि ये बिहार सरकार का अच्छा इंसेंटिव, इंसेंटिव इसलिए है क्योंकि सबको मौका बराबर मिले, ये इसमें कोई बुरी बात नहीं है। हालांकि कुछ लोग इसे डिसएग्री कर सकते हैं, लेकिन इसमें Supreme Court से पहले हाई कोर्ट ने, पटना हाई कोर्ट ने जो है जून में अपना फैसला देते हुए ये कह दिया था कि ये जो है टोटली जो है गलत है। और इसके पीछे जो है उन्होंने, आपको मैं बताता चलूं कि इसके पे, ए, अ, मैं आपको क्लियर कर देता हूं। देखिए आप लोगों को पता होगा इसके मतलब हाई कोर्ट ने, पटना हाई कोर्ट ने इसलिए इस फैसले को रोक दिया था कि इंदिरा सहनी का एक केस था आरक्षण के नियमों को लेकर के, उसका हवाला देते हुए कि 50 परसेंट से ज़्यादा रिजर्वेशन नहीं होना चाहिए, उसका हवाला देते हुए ऑनरेबल हाई कोर्ट ने जो है इसको रोक दिया था, इस फैसले को रद्द कर दिया था। इसके खिलाफ जो है बिहार सरकार जो है सुप्रीम कोर्ट में आवेदन लेकर चली गई थी कि हमको पैंसठ परसेंट का आरक्षण दिया जाए। इसमें हालांकि सरकार ने अपना पक्ष रखा बहुत मजबूती से, सरकार की तरफ से यहां तक कि सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता खड़े हुए थे सरकार का पक्ष रखने के लिए, इस रिजर्वेशन को डिफेंड करने के लिए। उन्होंने कहा कि चूंकि हमारी बहुत सारी भर्तियां अभी पेंडिंग हैं और इस फैसले पर रोक नहीं लगाया जाना चाहिए, जब फैसला होगा तो होगा, लेकिन फिलहाल के लिए ये नियम लागू रहने दीजिए, क्योंकि हमारे यहाँ बहुत सारी भर्तियां जिसमें कि हमारे लाखों भर्तियां, एक लाख पैंतीस हजार पद जो हैं उनकी भर्ती करनी है, उसकी परीक्षाएं हो चुकी हैं, जिसमें टीआरई है, जिसमें प्रधानाध्यापक शिक्षक है, जिसमें प्रधान शिक्षक है, हेडमास्टर हैं, आईटीआई वाले हैं, कृषि विभाग की भर्तियां, तमाम भर्तियां जो हैं वो सब पूरी करनी है हमको, इसलिए इस फैसले पर रोक न लगाए। लेकिन यहां पर chief justice of India D Y Chandrachud बैठे थे, उनके साथ दो लोग मनोज, ऑनरेबल जस्टिस मनोज मिश्रा की बेंच थी। इन तमाम लोगों ने इस मामले पर सुनवाई करते हुए ये कहा कि ये मामला जो है ये आरक्षण का इतना सीधा नहीं है, इसमें हम अभी फौरी तौर पे हाई कोर्ट के फैसले को नहीं हटाने वाले हैं, इस पे हमको विस्तृत सुनवाई करनी पड़ेगी, आरक्षण के नियमों की पुनः फिर से एक बार उस पर चर्चा करनी पड़ेगी, उसका डिस्कशन करना पड़ेगा, तब जाके ही हम इसमें कुछ कर, कर पाएंगे। और इसी वजह से सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया के कहने के बावजूद भी बिहार सरकार के पक्ष रखने के बावजूद भी, यहां तक कि छत्तीसगढ़ का भी हवाला दिया गया कि छत्तीसगढ़ में भी जातीय जनगणना के जातीय आधारित आरक्षण को सुप्रीम कोर्ट ने जो है स्टे नहीं किया था, स्टे रिवील्ड कर दिया था और वहां भर्तियां पूरी हुई, तो आपको इसमें बिहार में दे देना चाहिए, लेकिन सरकार जो है सुप्रीम कोर्ट जो है इसको मानने के लिए तैयार नहीं थी। और इसकी वजह से अब इसमें हुआ यह है कि सुप्रीम कोर्ट अब सितंबर में तो इसकी सुनवाई ही करेगा। उसने कहा कि सितंबर में हम प्रॉपर इस केस की सुनवाई करेंगे, ये तमाम राज्यों से आरक्षण के मुद्दे आ रहे हैं और इसलिए अब हमें इसको पूरा पूरा सुनना पड़ेगा और फिर ही हम फैसला देंगे। और तब तक के लिए आपकी इस हाई कोर्ट का जो फैसला है, आरक्षण का नियम लागू नहीं रहेगा पचास परसेंट से ज्यादा, ये हम अपहोल्ड करते हैं, इसको हम रद्द नहीं करेंगे। ये हो गया। अब यहां से आप चलिए अपने रिजल्ट की तरफ, अपने काम की बात की तरफ। अब क्या आपका रिजल्ट नहीं आएगा इतनी जल्दी, क्योंकि अब ये फैसला अगर कोर्ट में चला गया है, कोर्ट सुनवाई के बाद ये फैसला करेगा। अब ये टोटली बिहार सरकार के ऊपर डिपेंड करता है। बिहार सरकार के पास एक ऑप्शन यह है कि जो पुराना आरक्षण नियम है पचास परसेंट रिजर्वेशन वाला, या तो बिहार सरकार ऑनरेबल हाई कोर्ट के फैसले के बाद या अपने पुराने आरक्षण नियम के तहत आपका रिजल्ट जारी कर सकती है, बिल्कुल कर सकती है, उसके पास अधिकार है, वो कर सकती है और पुराने नियम के तहत आप लोगों को नौकरी दे सकती है जिसमें पचास परसेंट आरक्षण रहता था।
लेकिन अगर बिहार सरकार नए आरक्षण नियम के तहत आपको नियुक्ति देना चाहती है पैंसठ परसेंट आरक्षण के नियमों के तहत, तो ऐसे में आप लोगों का रिजल्ट अभी देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि अब बिहार सरकार इसमें क्या करती है, हमने अपने सोर्सों को लगाया है, अभी तो कल ही यहाँ से फैसला गया है। अब वहां बिहार सरकार और शिक्षा विभाग इस पर क्या डिस्कशन करता है, क्या सोचता है, रिजल्ट को लेकर किस तरह की रणनीति बनाता है, क्योंकि सितंबर से पहले Supreme Court इसके सुनने वाला नहीं है। और सितंबर तक अगर ये फैसला नहीं होता है, सुनवाई नहीं होती है, तो आपका रिजल्ट या तो पुराने आरक्षण नियम पे लेके सरकार दे सकती है, या फिर आप सरकार वेट करेगी और इस फैसले के आने के बाद आपका रिजल्ट लाएगी, और ऐसे में आपका रिजल्ट बहुत ज्यादा डिले हो जाएगा। तो अब सरकार इसमें क्या करती है, शिक्षा विभाग क्या करता है, बिहार सरकार का क्या स्टैंड होता है। और ये सिर्फ शिक्षक भर्ती की बात नहीं है, ये इसके अलावा भी और भी भर्तियां हैं। शिक्षक भर्ती तो आपकी अस्सी हजार की ही है, सतासी हजार सात सौ चौहत्तर की, लेकिन इसके अलावा भी तमाम भर्तियां हैं, उनके ऊपर भी असर पड़ रहा है। तो क्या सरकार इसकी भर्ती क्लियर करेगी, इसको लेकर के जैसे ही सरकार की तरफ से हमें कोई पुष्टि मिलेगी फिर हम आप लोगों के बीच में आकर के बता देंगे कि ये चीज़ें क्लियर हो गई। हालांकि बहुत ज़्यादा उम्मीद है सरकार के यहाँ, जब हम लोग बात भी कर रहे थे बिहार सरकार के वकीलों से, तो यही बात हो रही थी कि हम लोग रिजल्ट तो जल्दी ही लेके आएंगे, क्योंकि हमको टीआरई फोर की तरफ बढ़ना है, बहुत ज़्यादा पद खाली हैं। अब इसमें क्या होता है, जैसे ही अपडेट आएगा मैं आप लोगों को बता दूंगा। फिलहाल जो है Supreme Court ने जो है आरक्षण के नियम के तहत सिर्फ BPSC TRE थ्री के रिजल्ट पर रोक नहीं लगाया, बिहार की पूरी की पूरी भर्तियां जो नवंबर के बाद आई हैं उन सब पर रोक लगा दिया है, उनके रिजल्ट पर। उस सरकार ने, मतलब Supreme Court ने डायरेक्टली रोक तो नहीं लगाया है, लेकिन इस फैसले की वजह से रुक इसलिए गया है क्योंकि सरकार पैंसठ परसेंट रिजर्वेशन चाहती है और हाई कोर्ट ने उसे पचास परसेंट कर दिया है। अब इस मामले में जो भी निपटारा होगा वो Supreme Court फाइनली सितंबर में सुनवाई की बात करेगी। चैनल पर बने रहिए। बीच में अगर आईए दाखिल होती है, हालांकि सरकार कह रही है कि हम एक बार फिर से प्रयास करेंगे इंटरवीन करने के लिए, जल्दी करने के लिए, फास्ट ट्रैक करने के लिए, अगर ऐसा कुछ होगा तो मैं आप लोगों को सूचित करूंगा। तब तक के लिए।